हेलो दोस्तों, आपके कैसे हाल चाल हैं? Alpha Institute में आपका स्वागत है और हम बात करने वाले हैं भाई लेक्चर नंबर 31 की, जो है आपको मैंने बताया हुआ था कि जैसे कि आपको जितने भी बताया गया था कि आ, आ, आपके ऑक्सी अम्ल होते हैं। क्या होता है भाई? ऑक्सी अम्ल के बारे में बताया गया था, ऑक्सी अम्ल के बारे में बताया गया था, थोड़ा सा बताया गया था। मैंने हिंट दिया हुआ था पिछले वाली क्लास में, मैंने पिछले वाली क्लास में इसका हिंट दिया हुआ था। मैंने कहा था इसके बारे में डिटेल से बताएंगे कि किस तरीके से बात करते हैं, किस तरीके से इसका स्ट्रक्चर होता है, कैसा नाम होता है, इनके बीच में कौन सा संकरण पाया जाता है, क्या होता है, सारी चीज़ें डिटेल में बात करेंगे। ठीक है, तो भाई चलिए इसके बारे में थोड़ा सा लिख लेते हैं। क्या करते हैं, लिख लेते हैं हेडिंग डाल के, अब थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं। ठीक है, तो लिख लेना भाई, क्या लिखोगे? ऑक्सी अम्ल। ठीक है, ऑक्सी अम्ल देखना है कि ऑक्सी अम्ल होता क्या है और इसका काम कैसा है और ये करता क्या है। ठीक है, ऑक्सी अम्ल की बात करेंगे तो भाई देखो, सभी लोग ऑक्सी अम्ल बनाते हैं। क्या करते हैं? सभी लोग ऑक्सी अम्ल बनाते हैं, बस एक ही फ्लोरीन होता है जो एक ही ऑक्सी अम्ल बनाता है, जिसे बोलते हैं हाइपो हाइपोफ्लोरस अम्ल कहते हैं। क्या कहते हैं? हाइपोफ्लोरस अम्ल कहते हैं। बस एक ही होता है उसका, बाकी सारे लोग क्या करते हैं, सारे लोग क्या बनाते हैं भाई, सारे लोग क्या बनाते हैं आपके ऑक्सी अम्ल बनाते हैं, चार चार ऑक्सी अम्ल बनाते हैं। कितने बनाते हैं भाई? चार चार ऑक्सी अम्ल बनाते हैं। ठीक है, तो लिख लीजिए इसके बारे में, क्या लिखेंगे भाई, लिखना केवल हाइड्रो केवल केवल फ्लोरीन केवल फ्लोरीन एक ऑक्सी अम्ल बनाता है, केवल फ्लोरीन एक ऑक्सी अम्ल का निर्माण करता है, केवल एक ऑक्सी अम्ल का निर्माण करता है तथा अन्य सभी हैलोजन, अन्य सभी हैलोजन क्या करते हैं भाई, ऑक्सीड ऑक्सी अम्ल का, या फिर कह सकते हो अन्य सभी हैलोजन चार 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 ऑक्सी अम्ल का निर्माण करते हैं। क्या करते हैं? ऑक्सी अम्ल का निर्माण करते हैं। समझ गए? क्या करना भाई, चार चार ऑक्सी अम्ल के निर्माण करते हैं। सारे लोग करते हैं चार चार का निर्माण करते हैं, वो सब कुछ मेरे को वो रहता है। ठीक है, क्यों ऐसा क्यों? क्योंकि ऐसा क्यों होता है भाई? क्योंकि अन्य हैलोजन के पास, अन्य हैलोजन के पास क्या होता है भाई, डी आर कक्षक, डी कक्षक खाली होता है। क्या होता है भाई? खाली होता है। डी कक्षक खाली होने की वजह से ये लोग क्या करते हैं भाई, चार चार का निर्माण करते हैं। चार कर सकते हैं, पाँच कर सकते हैं, कुछ तो ज़्यादा भी करते हैं, वो अलग बात है, ठीक है। लगभग मान समानता वो चार करते हैं, उससे ज़्यादा भी करते हैं, वो कुछ अन्य टाइप के होते हैं, ठीक है। बातें समझ में? जैसे मैं बात करता हूँ, जैसे मैं बात करूँ डी आर्बिटल खाली होने के वजह से ऐसा होता है, तो लिख लो भाई, पहले लिखो कि हम सबका बना देते हैं, एक स्ट्रक्चर बना देते हैं, उसी हिसाब से लिखना है। क्या करना है आपको, उसी हिसाब से लिखना है, ठीक है। देखो यहाँ पर लिखेंगे नॉर्मल तरीके से, ठीक है। बात समझ में क्या करना है, नॉर्मल तरीके से लिखना है। और यहाँ पर आगे नाम लिखेंगे, फिर ऑक्सीकरण संख्या लिखेंगे। यहाँ पर लिख लेना ऑक्सीकरण नाम होगा, यहाँ पे ऑक्सीकरण संख्या होगा, संख्या, ठीक है। आगे जो होगा वो होगा आपका, यहाँ पे फ्लोरीन लिख लेते हैं, फिर आगे क्लोरीन लिख लेते हैं, ब्रोमीन हो जाएगा, फिर आयोडीन लिख लेते हैं, ठीक है। सबका ऑक्सी अम्ल लिखेंगे। मैं पहले समानता लिखूंगा, नाम लिखता हूं भाई सामान्य तरीके से। यदि मैं बात करूं, बोलता हूं, मैं नाम लिखता हूं, नाम लिखने का मतलब समझते हो, मैं कॉमन नाम लिखूंगा। क्या लिखूंगा? कॉमन नाम लिखूंगा, उसी हिसाब से आप तय कर लेना है, ठीक है। बात समझ में आई? क्या करना है आपको, तय कर लेना है भाई इसका नाम क्या होगा, या फिर इसी में मैं नाम भी लिख सकता हूँ साथ नीचे नीचे, ठीक है। यदि मैं बोलूँ क्या है भाई, आपके पास है एच एक्स ओ, या इसी को बोलते हैं एच एच ओ एक्स, इसका नाम क्या भाई, हाइपो, हाइपो क्या होता है भाई, हाइपो हैलस अम्ल होता है। बात समझ में आई? ऑक्सीकरण संख्या इसमें क्या होता है, बीच वाले का एक्स का क्या होता है भाई, प्लस वन होती है। और फ्लोरीन के साथ लिखना चाहो तो क्या हो जाएगा भाई, एच एफ ओ हो जाएगा, ठीक है। या इसी को लिख सकते हो एच ओ एफ, इसका नाम क्या हो जाएगा भाई, हाइपो, हाइपो फ्लोरस अम्ल। क्या हो जाएगा, फ्लोरस अम्ल, ठीक है। बात समझ में आई। यदि क्लोरीन के साथ लिखना चाहूँ तो क्या हो जाएगा भाई, एच सी एल ओ, या इसी को लिख सकते हो एच ओ सी एल। क्या हो जाएगा भाई, हाइपो, नाम क्या हो जाएगा, हाइपो क्लोरस अम्ल, हो जाएगा। बात समझ में आई, बात समझ में आई। आगे मैं लिख सकता हूँ इसका एच बी आर ओ या फिर लिख सकते हो एच ओ बी आर, ठीक है। नाम नहीं लिख रहा हूँ मैं, इसका नाम लिख रहा हूँ, आप लिख सकते हो हाइपोब्रोमस अम्ल हो जाएगा, ठीक है। इसका नाम क्या हो जाएगा भाई, एच आई ओ, या इसको लिख सकते हो एच ओ आई लिख सकते हो, ठीक है। बात समझ में आई, एक हो गया भाई। दूसरा नाम लिखोगे, क्या लिखोगे, एक ऑक्सीजन जोड़ देना। क्या करना, एक ऑक्सीजन जोड़ दोगे तो क्या हो जाएगा भाई, एच एक्स ओ टू हो जाएगा। इसका नाम क्या होता है, इसका नाम क्या होता है भाई, क्या होता है भाई, हैलस अम्ल। क्या होता है भाई, हैलस अम्ल। मैंने पिछले वाले लेक्चर में सारी थोड़ी थोड़ी बहुत इसके बारे में डिटेल किया था। इसका जो ऑक्सीकरण संख्या आएगी प्लस टू आएगी। यदि फ्लोरीन के साथ लिखोगे तो कोई नहीं बनता है, क्लोरीन फ्लोरीन के साथ कोई नहीं बनता है, क्लोरीन के साथ एक बनता है, क्या होता है एच सी एल ओ टू होगा। ब्रोमीन के साथ बनेगा क्या हो जाएगा, H B R O two हो जाएगा, और आयोडीन के साथ बनेगा तो एच आई ओ टू हो जाएगा, ठीक है। बात समझ में आई इस तरीके से। नेक्स्ट की बात करते हैं तो लिख सकते हो भाई एच एक्स ओ थ्री लिख सकते हो। इसे बोलते हैं हैलिक अम्ल। क्या बोलते हैं, हैलिक, हैलिक अम्ल। क्या होगा, इसकी ऑक्सीकरण संख्या तीन में होगा। क्या होगा, तीन में होगा भाई, ठीक है। बात समझ में, सॉरी इसका तीन में होता है, इसका कितना होगा भाई, इसका प्लस पाँच में होता है। किसमें, प्लस पाँच में। इसका तो नहीं बनता है, इस वाले का बनेगा क्या, एच सी एल ओ थ्री, इसका बनेगा H B R O three और इसका बनेगा एच आई ओ थ्री हो जाएगा। बात समझ में आई। आगे नेक्स्ट लिखोगे, नीचे लिख लेना इसके, दिख रहा है, दिख रहा है, आई थिंक नहीं दिख रहा है तो मैं ऊपर लिख देता हूँ। क्या करता हूँ भाई, इन्हीं के ऊपर लिख देता हूँ, ठीक है। लिख लेना, देख लेना भाई, नाम के ऊपर ही लिख रहा हूँ मैं। इसको बोलते हैं पर हैलिक। क्या बोलते हैं, इसी के ऊपर, मतलब इसी के नीचे लिख रहा हूँ मैं, ऊपर लिख रहा हूँ, पर हैलिक अम्ल, ठीक है। अब क्या हो जाएगा भाई, नाम क्या, ऑक्सीकरण संख्या क्या होगा, प्लस सेवन हो जाएगी। क्या हो जाएगी, प्लस सेवन होगी। फ्लोरीन के साथ कोई नहीं बनाता है, क्लोरीन के साथ एक बनाता है, क्या बनाता है, एच सी एल ओ फोर हो जाएगा। क्या होगा, H C L O four, bromine के साथ H B R O four और आयोडीन के साथ हो जाएगा एच आई ओ फोर, ठीक है। आयोडीन के पास डी ऑर्बिटल, इसलिए ऐसा काम कर लेता है। क्या करता है भाई, ऐसा काम कर लेता है, अन्यथा किसी के पास ऐसा काम करने का, फ्लोरीन के पास देखो कुछ नहीं है, फ्लोरीन के पास कुछ नहीं, बस एक ही होता है जो ये बनाता है। बात समझ में आई। इस तरीके से ऑक्सी अम्ल होगा। किस तरीके से ऑक्सी अम्ल होगा। बातें समझ में आई, बातें समझ में आई भाई। स्क्रीनशॉट ले लेना, क्या करना है आपको, स्क्रीनशॉट ले लेना है, ठीक है। बात समझ में आई, स्क्रीनशॉट ले लेना आपको, ठीक है। तो चलते चलते भाई आगे नेक्स्ट की बातें करते हैं। यदि नेक्स्ट की बात करेंगे तो हम बात करेंगे भाई इनके ऑक्सी अम्ल है उनकी संरचना की बात करते हैं। ऑक्सी अम्ल जितने भी हैं उनकी संरचनाओं के बारे में बात करेंगे कि किस तरीके से इनकी संरचना होने वाली है, ठीक है। इसको लिख लेना, इसको लिखने के बाद मैं कहता हूँ इसको रफ, ठीक है, इसके साथ ले लेना जैसे भी लेना हो, ठीक है। अब मैं करता हूँ इसको रफ, फिर इसके बाद बात करते हैं आगे की, ठीक है, बात समझ में आई। फिर करते हैं इसके आगे की बातें। चलिए आगे की बात करेंगे ऑक्सी अम्ल की संरचना। क्या लिखेंगे? ऑक्सी अम्ल की संरचना। एक एक करके सबका लिख लेंगे। क्या करेंगे भाई? एक एक करके सबका लिख लेंगे। हम कॉमन संरचना दिखाएंगे, वहां पे क्लोरीन होगा तो क्लोरीन जोड़ देना, फ्लोर ब्रोमीन होगा तो ब्रोमीन जोड़ देना, और क्या होगा, आयोडीन होगा तो आयोडीन जोड़ लेना आप, ठीक है। बातें समझ में आई, वो एग्जाम्पल कर सकते हो आप, ठीक है। बात समझ में आई तो लिख लेना भाई, हेडिंग लिखोगे क्या? ऑक्सी अम्ल की संरचना। की संरचना, ठीक है। स्ट्रक्चर देखना, पहला हमें देखना है किसका, पहले देख लेते हैं भाई हाइपो हाइपोहैलस अम्ल, हाइपोहैलस अम्ल, ठीक है। हाइपोहैलस अम्ल की वो देखते हैं, संरचना देखते हैं कैसी होती है। यदि मैं इनकी संकरण की बात करूं, किसकी बात करता हूं, संकरण की बात करता हूं, तो आप जानते हो भाई संकरण निकालने के लिए सीधी सी फार्मूला है। जब नहीं समझ में आया कुछ, देखो लिखने मुझे मान के चलो मैं ही एक स्टूडेंट हूँ, ठीक है, मैं बताता हूँ भाई कैसे लिखा जाता है इसको, ठीक है। संरचना के बारे में लिखना है तुम्हें नहीं पता कि क्या लिखना है इसके अंदर, तो एक बात समझ लेना। देखो जैसे मैं ही स्टूडेंट हूँ, मान के चलो मैं ही क्या हूँ, स्टूडेंट हूँ। अब क्या करता हूँ भाई, अब क्या करता हूँ मैं, मुझे नहीं पता हाइपोहैलस अम्ल का क्या है। यदि हमें संरचना से मतलब स्ट्रक्चर पता है उसका, क्या पता है स्ट्रक्चर, जैसे देखो फार्मूला पता है भाई एच एक्स ओ होने वाला है, यानी कि हम कह देंगे एक्स एच ओ, यही होने वाला भाई। सॉरी, संरचना कैसी होने वाली भाई, क्या होने वाली संरचना, ये देखना। संरचना क्या होती है भाई, इसी को या फिर कर सकते हो या एच ओ एक्स ये होता है, ठीक है, ये होता है। इसका मतलब है एक्स ओ एच, यही है, यही जुड़ा हुआ भाई, यही जुड़ा हुआ है। इसका मतलब अब आपको पता है भाई क्या है, ऑक्सी अम्ल है। ऑक्सी अम्ल मतलब ऐसी संरचना होना मस्ट है। क्या है, एक संरचना कम से कम OH के साथ कोई निगेटिव पार्ट अधातु जुड़ा होना चाहिए, OH के साथ कोई एक अधातु जुड़ा होना चाहिए, ऐसे होगा ना, ऐसा तो कभी होगा ही, हो ही नहीं सकता, ऐसा कभी हो ही नहीं सकता। आप कहोगे ऐसा भी हो सकता है, बिल्कुल नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि फिर यहाँ पे OH ग्रुप है ही नहीं, OH ग्रुप नहीं है, यहाँ ऑक्सी अम्ल ये वाली बात ही नहीं करेगा, फिर ये ऑक्सी अम्ल हो ही नहीं पाएगा, ठीक है, बात समझ में आई। तो भाई आपको समझते हो, आप जब समझ गए क्या होता है इसकी संरचना, एक्स ओ एच यही होती है, यानी कि इसकी संकरण क्या है, इसमें कितना बारीक कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, सात होते हैं, एक तो बंद बना लिया, बचे कितने, तीन, कितने बचे, तीन बचे, ठीक है। तो एक दो तीन और एक चार, चार के लिए क्या होता है, एस पी थ्री संकरण होता है, ऐसे भी लिख सकते हो या फिर लिख सकते हो क्या, यहाँ पर एक्स के बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन, सात इलेक्ट्रॉन, प्लस यहाँ पर देखो यहाँ पर ऑक्सीजन जुड़ा हुआ तो है लेकिन OH के साथ जुड़ा हुआ, किसके साथ जुड़ा हुआ, OH के साथ। और इसकी क्या होती है भाई, OH की वैलेंसी कितनी होती है, मोनोवैलेंट होता है। क्या होता है, मोनोवैलेंट, इसका मतलब होता है एक संयोजी, और एक संयोजी में परमाणु की संख्या जोड़ते हैं। यहाँ पर परमाणु संख्या दो नहीं जोड़ेंगे, यहाँ पर एक दो नहीं जोड़ेंगे, सिर्फ एक ही को पूरे को ग्रुप को एक मानेंगे। क्या मानेंगे, पूरे ग्रुप को एक मानेंगे, यानी एक जोड़ देंगे प्लस में क्या हो जाएगा बटे दो बराबर चार आएगा। चार आया तो इसका मतलब क्या हुआ, एस पी थ्री संकरण। तो लिख सकते हैं भाई, इसके बारे में नहीं पता था, हम लिख सकते हैं। अब क्या लिख सकते हैं, इसके अंदर हाइपोहैलस का लिख सकते हो, हाइपोहैलस अम्ल की अम्ल में sp3 क्या होती है भाई, sp3 संकरण होता है, sp3 संकरण होता है, ठीक है। इतना तो मुझे पता चल गया भाई। sp3 होने का मतलब क्या है, चतुष्फलकी है। चतुष्फलकी का मतलब ये x हो गया, ये हो गया, ये ये और ये चतुष्फलकी हो गया। अब जानते हो तीन लोन पेयर, कितने लोन पेयर भाई, तीन लोन पेयर है। बात समझ में आई, तीन लोन पेयर, एक दो तीन ओ एच, यही है, यही है, यानी कि रेखी होने वाली है। ये संरचना ऐसी कुछ होने वाली है, ये तो लोन पेयर है, ठीक है। तो बोले क्या भाई, ये इनकी संरचना कैसी है, रेखी है। क्या है भाई, रेखी है, ठीक है। बातें समझ में आई, रेखी कह सकते हो इसको, ठीक है। बात समझ में आई, इस तरीके से बोल सकते हैं। तो लिखेंगे इनकी, या फिर लिख सकते हैं इनकी संरचना कैसी होती है भाई, इनकी ज्यामिति लिखोगे तो चतुष्फलकी, लेकिन संरचना कैसी होगी, रेखी होगी। तो तथा लिख सकते हैं, तथा इनकी संरचना, तथा इनकी संरचना, संरचना क्या होती है भाई, रेखी, रेखी होती है। फ्लोरीन यक्स के पास या फिर हैलोजन के पास, हैलोजन के पास, हैलोजन के पास तीन, तीन इलेक्ट्रॉन युग्म, इलेक्ट्रॉन युग्म होते हैं। क्या होते हैं भाई, तीन इलेक्ट्रॉन युग्म होते हैं। लिख लो भाई, इसी को लिख लो, संरचना बना लो। अब इन्हीं को बना के दिखा देते हैं इनको। लो भैया आप सामान सामने है आपके, ठीक है। और लिख सकते हो क्या हो सकता है भाई, एक्स हो गया, ऐसे बना लेते हैं, लो हो गया, ठीक है, कुछ इस तरीके से हो गया। अब हो जाने के मतलब ये है कि क्या हुआ भाई, रेखीय संरचना हुआ, यानी इसका संकरण क्या हुआ, sp3 हुआ, sp3 हुआ। ठीक है, अब x जहां लिख सकते हो, जहां x बराबर, x बराबर क्या हो सकता है, यहाँ पे फ्लोरीन भी हो सकता है, क्लोरीन भी हो सकता है, ब्रोमीन भी हो सकता है और आयोडीन भी हो सकता है। ठीक है, बात समझ में, ये कुछ भी हो सकते हैं, ये तीनों में से कुछ भी हो सकते हैं। बात समझ में आई, बातें समझ में आई। यानी इसका मतलब ये संरचना जो ऐसी बताओगे, क्योंकि लोन पेयर यहाँ पर संरचना में भाग नहीं लेता है। बात समझ में आई, बातें समझ में आई। इस तरीके से भाई बात करेंगे, इस तरीके से इनकी बात करने वाले हैं या कर लिए हैं। ठीक है, कैसी संरचना होती है भाई, रेखीय संरचना होती है। ठीक है, अब हम भाई अगले नेक्स्ट के ऊपर चलते हैं, हैलस अम्ल के ऊपर। किसके ऊपर चलते हैं, हैलस अम्ल के पास चलते हैं कि हैलस अम्ल जाने पर क्या होता है, कैसा होता है। ठीक है, हाइपो हैलस अम्ल हो गया, अब हम हैलस हैलस अम्ल के ऊपर चलते हैं। ठीक है, मैं इसको रफ करता हूँ। ठीक है, बात समझ में आई ना, लिखना कितना आसान है, दिख रहा है कि नहीं लिखना आसान, ऐसे लिखना भाई बिल्कुल आसान है, आसान तरीका, फटाफट कॉपी उठाना, फटाक से रफ ना हैलस अम्ल के बारे में लिखना शुरू कर दो। क्या करो, हैलस अम्ल के बारे में लिखना शुरू कर दो, दूसरे के बारे में, हैलस अम्ल के बारे में फटाक फटाक लिखना शुरू कर दो भाई, ज़्यादा देरी ना लगाते हुए क्या करो, लिखना शुरू कर दो। दूसरा है भाई हैलस अम्ल। हैलस अम्ल के बारे में देखो नहीं पता है, फिर से वही काम, नहीं पता है रफ कार के कर लो पीछे से, क्या होता है, X H X O two होता है, यही होता है। इसका मतलब इसके पास कम से कम कितना होना चाहिए, दो ऑक्सीजन तो एक ओ एच होना चाहिए, कम से कम एक ओ एच होना चाहिए, कम से कम दो भी हो सकता है, तीन भी हो सकता है। तो आप जानते हो इसमें ऑक्सीकरण संख्या कितनी होती है हैलस अम्ल में, तीन होती है, प्लस तीन होती है। प्लस तीन करने के लिए क्या करोगे भाई, एक ऑक्सीजन जो बचा इस तरीके से एक दो तीन हो गया। ठीक है, एक और कंडीशन बन सकती थी इसकी ओ एच, और क्या हो सकता था भाई, दूसरा कंडीशन कुछ और बन ही नहीं सकता, तो एक ही एच है तो एक तरफ इधर ही जाएगा। ठीक है, बातें समझ में, इस तरीके से कंडीशन बनेगा। ठीक है, बात समझ गए। अब देखना भाई, ऐसी कंडीशन है, इसका मतलब क्या हुआ, एक दो तीन, तीन बंद बना लिया, सात था, सात बारी कक्षा में था पहले, और तीन बंद बना लिया, बचा कितना इसके पास, कितना बचेगा भाई, पाँच चार तीन सात, यानी चार बचा, यानी दो लोन पेयर, कितने लोन पेयर, दो लोन पेयर, एक दो तीन, सॉरी एक दो, ये एक हो गया और ये दूसरा लोन पेयर, यानी एक दो तीन चार, ऐसे बंद यदि आपको संकरण निकालना तो एक दो तीन चार, क्योंकि डबल बॉन्ड में एक सिग्मा होता है और एक पाई होता है, और संकरण निकालने के लिए सिर्फ सिग्मा काउंट करते हैं, पाई को काउंट नहीं करते, ये बात तो अच्छे से जानते हो। तो एक दो तीन चार, चार के लिए क्या होगा भाई, एस पी थ्री हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एस पी थ्री हो जाएगा। ऐसे निकाल सकते हो, या फिर दूसरा तरीका क्या है, आपको नहीं पता है एक्स का निकालना है तो क्या करोगे भाई, इसके अंदर ये ऐसी होती है तो एक्स के बारे के में सात इलेक्ट्रॉन प्लस क्या होता है डबल बॉन्ड, ये क्या है डबल बॉन्ड यानी ऑक्सीजन है, और ऑक्सीजन क्या होता है भाई द्विसंयोजी होता है। क्या होता है द्विसंयोजी, तो यानी ऑक्सीजन को नहीं जोड़ेंगे। ये क्या है पूरा का पूरा ओ एच क्या है एक संयोजी, एक संयोजी को जोड़ेंगे प्लस में दो बटे बराबर क्या हो जाएगा, बटे दो बराबर चार आ जाएगा। चार के लिए फिर से वही क्या क्या है भाई एस पी थ्री। ऐसे भी निकाल सकते हो, ऐसे भी निकाल सकते हो, किसी भी तरीके से निकाल सकते हो, आपकी मर्जी है। ठीक है, बातें समझ में आई, आपकी मर्जी है भाई, किसी तरीके से भी निकाल सकते हो इसे। ठीक है, चलिए, तो यानी एस पी थ्री इसके बीच में भी संकरण आएगा। यदि संकरण मैं यदि संकरण निकाल लेता हूँ भाई, संरचना देख लेता हूँ कैसी संरचना आ सकती है, कैसी संरचना आ सकती है भाई। एक्स हो गया, चतुष्फलकी होगा, लो भाई चतुष्फलकी मैंने बना लिया। बिगड़ना शुरू करते हैं, एक जगह क्या है दो लोन पेयर है, एक लोन पेयर दो लोन पेयर। ठीक है, यहाँ पर डबल बॉन्ड ओ हो गया, यहाँ पर ओ एच हो गया। ठीक है, ये थोड़े से दबाएंगे तो ये क्या करेंगे, थोड़े से दबेंगे, वी आकार का बन जाएगा। क्या बन जाएगा, वी आकार का बन जाएगा। इसी तरीके से संरचना निकालोगे और इसी के बारे में क्या लिखोगे, इसके बारे में लिखोगे। तो लिख लेना भाई, वही चीज़ लिख लेना है। तो लिखोगे इनमें, इनमें एस पी थ्री संकरण पाया जाता है तथा इनकी संरचना तथा इनकी संरचना क्या होती है भाई, वी आकार की होती है। ठीक है, कैसी होती है भाई, वी आकार की होती है। देखो कैसा होता है, देख लेना वी आकार कैसा होता है भाई। आपने अभी निकाला चतुष्फलकी, एस पी थ्री है, एस पी थ्री है तो चतुष्फलकी, चतुष्फलकी निकालने के लिए क्या होता है भाई, एस एक दो तीन, ऐसे तो चतुष्फलकी होता है। दो लोन पेयर है, दो लोन पेयर, या फिर लिख सकते हो तथा इनके पास वह, इनके पास वह, इनके पास कितने, दो एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म या इलेक्ट्रॉन युग्म कह सकते हैं। ठीक है, एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म होते हैं। कितने, दो है भाई, दो है तो लो बैठा लो, दो को, दो को बैठा लेते हैं। कहाँ पे दो बैठा लेते हैं, एक हो गया, दो हो गया। ठीक है, यहाँ पर डबल बॉन्ड के साथ क्या हो जाएगा भाई, डबल बॉन्ड के साथ ओ एच हो जाएगा, यहाँ पे डबल बॉन्ड हो जाएगा। क्या हो जाएगा, डबल बॉन्ड हो जाएगा। क्यों हो जा रहा है भाई, एक ऑक्सीजन डबल बॉन्ड से जुड़ेगा, एक सिंगल बॉन्ड से जुड़ेगा। अब बताना जरा ये क्या होगा, लोन पेयर लोन के बीच, पेयर के बीच में क्या होगा, रिपल्सन होगा, एक दूसरे के पीछे भागेंगे, ये थोड़े से दब जाएंगे तो क्या हो जाएगा, वी आकार का हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई, वी आकार का हो जाएगा। इस तरीके से इसकी संरचना आएगी। क्या होगी भाई, इस तरीके, सॉरी यहाँ पे एक्स होगा ना, क्या होगा, एक्स होगा। जहां पे लिख सकते हो, जहां पर क्या है एस पी थ्री संकरण, क्या है एस पी थ्री संकरण लिख सकते हो, जहां क्या है भाई, जहां एक्स बराबर, अब यहाँ पर फ्लोरीन नहीं हो सकता, ध्यान को रखना भाई, बात को ध्यान रखना, फ्लोरीन नहीं हो सकता, यानी क्या हो सकता है, क्लोरीन हो सकता है, ब्रोमीन हो सकता है और आयोडीन हो सकता है, बस यही हो सकते हैं। फ्लोरीन नहीं होगा, क्यों, क्योंकि इसके पास डी आर्बिटल नहीं है जिससे वो प्लस थ्री ऑक्सीकरण संख्या दिखा सके, इसलिए यहाँ पर फ्लोरीन नहीं ले सकते। ठीक है, बातें समझ में आई, फ्लोरीन यहाँ पर नहीं ले सकते हैं। इस तरीके से भाई बातें करने वाले हैं इनके, इस तरीके से ये काम करेगा। ठीक है, अब बात करते हैं भाई इनके आगे की बातें करते हैं। अब हम हाइलस, हाइलस अम्ल हो गया, अब हैलिक अम्ल पे देखेंगे। किस पे देखेंगे भाई, हैलिक अम्ल पे देखेंगे। ठीक है, हैलिक अम्ल को देखेंगे कि वो किस तरीके से काम करता है। ठीक है, बात समझ में आई। तो चलो हैलिक अम्ल के परिभाषा हेडिंग डाल लेते भाई, हेडिंग डाल लेना हैलिक अम्ल। कोशिश करना फटाक से हैलिक अम्ल लिखना और फटाक से करने, करने की कोशिश करना भाई, तुरंत तुरंत करने की कोशिश करना। चलो फटाक से करो भाई। तीसरा लिख लेना भाई, तीसरा लिख लेना हैलिक अम्ल, फॉर्मूला एच एक्स ओ थ्री। इसके बारे में लिखना, इसके बारे में क्या लिखोगे भाई, इनमें क्या होता है, फिर से वही निकाल लो, फिर से रफ्तार कर लो भाई, H X O three, X है भाई, एक एच है तो एक एच के साथ ओ एच दे दो, क्योंकि ये होना मस्ट है, तभी तो ऑक्सी अम्ल होगा। एक हो गया, दो हो गया, ठीक है, एक दो तीन, तीन हो गया, एक लोन पेयर बच जाएगा, एक दो तीन चार पाँच, पाँच बंद बना लिया, बचे कितने, दो। ठीक है, यानी कि यदि संकरण निकालना चाहो तो एक सिंगल बॉन्ड एक हो गया, लोन पेयर भी एक हो गया, दो हो गया टोटल मिला के, इसमें डबल बॉन्ड को एक गिनते, डबल बॉन्ड को एक गिनते, यानी कि एक दो तीन चार, चार के लिए एस पी थ्री होगा। इस तरीके से भी देख सकते हो, दूसरे तरीके से क्या देख सकते हो, सात इलेक्ट्रॉन होते हैं बाहरी कक्षा में, प्लस ये डबल बॉन्ड बनाया, डबल बॉन्ड यानी कि द्विसंयोजी द्विसंयोजी, इसको जोड़ेंगे नहीं, ये एक संयोजी यानी एक को जोड़ेंगे बटे दो बराबर चार, चार के लिए एस पी थ्री है। बात एक ही है, दोनों की बात एक ही है, तो लिख सकते हैं भाई इनमें एच एक्स ओ थ्री का में में एस पी थ्री संकरण होता है।
होता है। अब देख लो sp3 है भाई, तो क्या बनना चाहिए, एक्स ऐसा बनना चाहिए, ऐसा बनना चाहिए। क्या होता है, लोन पेयर कितने हैं, एक लोन पेयर बैठा लेते हैं भाई, और इधर क्या है, double bond O, double bond O और इधर ओ एच है, ठीक है। बात समझ में, यानी पिरामिडी दिख रहा है, पिरामिडी दिख रहा है ना भाई, ये लोन उसके तरह एन एच थ्री अमोनिया की तरह दिख रहा है, किसकी तरह, अमोनिया की तरह। देखना मैंने बताया था अमोनिया का क्या होता है भाई, एस पी थ्री होता है, एस पी थ्री होता है अमोनिया का, मैंने बताया हुआ था इस तरीके से। यहाँ पर हाइड्रोजन हाइड्रोजन हाइड्रोजन, एक लोन पेयर, यानी इसको पिरामिडी कहते हैं। क्या कहते हैं, पिरामिडी कहते हैं। दिखाया था मैंने पीछे सारी चीज़ें, नहीं समझ में आ रहा तो भाई अमोनिया वाला उठा के देख लेना, जब अमोनिया का स्ट्रक्चर जाके देखोगे ना अमोनिया वाले स्ट्रक्चर में, तो वहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। बातें समझ में वहाँ पे मिल जाएगा, मैंने अमोनिया के बारे में बताया था तो वहाँ पे स्ट्रक्चर भी बताया था, ठीक है। बात समझ में आई। क्या हुआ भाई, H X S P three संकरण होता है तथा इनके पास क्या होता है भाई, एक एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म होते हैं। क्या होते हैं भाई, एक एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म होते हैं, बाकी सब इसके पास सिर्फ एक ही है लोन पेयर, तो एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म कितने हैं, एक है। तथा इनका आकार व इनकी संरचना, इनकी संरचना क्या होती है भाई, संरचना क्या होती है, पिरामिडी होती है। क्या होती है, पिरामिडी, पिरामिडी होती है। क्या होती है भाई, पिरामिडी होती है। बातें समझ में क्या होती है, पिरामिडी होती है। किस तरीके से होती है देख लेना, किस तरीके से होती है देख लेना। ये हो गया एक्स, यहाँ पर ये, ये और ये हो गया, ठीक है। यहाँ पे हो गया लोन पेयर, यदि लोन पेयर हो गया तो डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पे क्या हुआ भाई, डबल बॉन्ड ओ और यहाँ पर ओ एच हो गया, ठीक है। बात समझ आने, इसके बीच में संकरण क्या है, एस पी थ्री है, और लिख सकते हैं जहाँ क्या भाई एक्स बराबर क्या है, एक्स क्या यहाँ पर हो सकता है, क्लोरीन हो सकता है, फ्लोरीन हो सकता है, ब्रोमीन हो सकता है और आयोडीन हो सकता है, यही सब हो सकते हैं, बच्चा कोई नहीं हो सकता, ठीक है। यदि मैं एक एग्जांपल बनाऊं तो एग्जांपल बनाऊं तो क्या हो सकता है भाई, C L lone pair O O O H, ठीक है, पिरामिडी हो गया। क्या हो गया भाई, पिरामिडी हो गया। ये इसका एग्जाम्पल हो जाएगा। क्या होगा भाई एग्जाम्पल, यहाँ पर ब्रोमीन बना दोगे तो ब्रोमीन हो जाएगा, और यहाँ पर क्या बना दोगे, आयोडीन बना दोगे तो आयोडीन हो जाएगा। बातें समझ में आई, इस तरीके से बात कर लेंगे इनकी, इनकी इस तरीके से बात करेंगे। बातें समझ में आ रही है ना भाई, बातें समझ में आ रही है, दिमाग में जा रहा है ना बातें, ठीक है, बातें समझ में आई। हैलिक अम्ल हो गया भाई, एक और बचा हुआ है इसका, नेक्स्ट वाला चौथा बचा हुआ है पर हैलिक अम्ल। क्या होता है भाई, पर हैलिक अम्ल। फटाक से क्या करो, इसको बनाने की कोशिश करो अपने कॉपी पे। क्या करो भाई, कॉपी पे बनाने की कोशिश करो फटाक से। मैं इसको तब तक रफ कर रहा हूँ, क्या कर रहा हूँ भाई, रफ कर रहा। बातें समझ में आई, ठीक है।
चलिए भाई इसको रब कर लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हेडिंग डालो भाई, नेक्स्ट हेडिंग चौथी डाल दो। क्या डालोगे भाई? पर हेलिक अम्ल। क्या डालोगे? पर हेलिक अम्ल। फार्मूला क्या होता है भाई? एच एक्स ओ फोर, एक ऑक्सीजन और बढ़ा देंगे, ठीक है। बात समझ में, इस तरीके से बातें करेंगे, इस तरीके से इनकी बात कर लेंगे, पर हेलिक अम्ल की बात कर लेंगे, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, ठीक है। तो भाई यही काम करना है, फिर से वही काम करना है, देख लेना फिर से मुझे क्या करना है, रफ पार करके देख लेना भाई। एक है, एक ही एच तो है, एक ही एच है तो ओ एच के साथ चला जाएगा, बाकी जितने बचेंगे डबल बॉन्ड बनाएंगे। क्या बनाएंगे भाई? डबल बॉन्ड बनाएंगे। अब देखना, आ, इसके पास सात इलेक्ट्रॉन थे, सातों सातों वीजी हो गए इनके बंध बनाने में, दो इधर, दो इधर, दो इधर और एक इधर, छः सात हो गए। यानी कि संकरण कौन सा है? एक दो तीन चार, चार के लिए क्या होता है भाई? एस पी थ्री। उस तरीके से भी देख सकते हो, इस तरीके से भी देख सकते हो, ठीक है। एस पी थ्री आया, कोई इलेक्ट्रॉन युग्म है नहीं है, चतुष्फलकीय होता है भाई, चतुष्फलकीय होता है, देख लो भाई। यहाँ पर ओ एच हो गया, double bond, double bond, double bond O, ठीक है। यानी चतुष्फलकी रहने वाला है। क्या रहने वाला? चतुष्फलकी ही रहने वाला, बिगड़ने वाला नहीं है इस बार, ठीक है। लोन पेयर होता है तभी बिगड़ता है, यदि लोन पेयर नहीं है तो बिगड़ेगा नहीं। बातें समझ में क्या होगा भाई? बिगड़ेगा नहीं। तो लिख सकते हैं, लिखेंगे क्या होगा? पर हेलिक अम्ल में, पर हेलिक अम्ल में, अम्ल में क्या होता है? एस पी थ्री संकरण होता है तथा तथा इनकी संरचना, तथा इनकी संरचना क्या होती है भाई? चतुष्फलकीय होती है। क्या होती है? चतुष चतुष्फलकीय होती है।
किस तरह की चतुष्फलकी होती है भाई, देखना तो जरा देखना, वही नीचे जो मैंने बनाया था एक्स, ये हो गया ओ एच, इधर double bond double bond O और इधर डबल बॉन्ड ओ हो गया, ठीक है। बात समझ में क्या हुआ भाई, डबल बॉन्ड ओ हो गया। अब इसकी बात करें, इसमें संकरण कौन सा भाई, एस पी थ्री संकरण है। जहाँ लिख दोगे जहाँ पर क्या है भाई, जहाँ पर आपका एक्स क्या है भाई, एक्स क्या है आपका, क्लोरीन हो सकता है, ब्रोमीन हो सकता है और आयोडीन हो सकता है। यदि मैं एग्जाम्पल की बात करूँ तो कोई लिख सकते हो एग्जाम्पल, जैसे क्लोरीन हो गया H C L O four, इसकी संरचना की मैं बात करूँ तो क्या करोगे भाई, chlorine O H double bond double bond double bond O. बात समझ में आई, ये क्या है, चतुष्फलकी है, क्या है, चतुष्फलकी, टेट्राहेड्रल बोलते हैं इसे, क्या क्या बोलते हैं भाई, टेट्राहेड्रल बोलते हैं, ठीक है। टेट्राहेड्रल होगा नॉर्मली, एकदम बिल्कुल साफ साफ टेट्राहेड्रल होगा, उसमें इधर से उधर करने वाली बात नहीं है। बातें समझ में आई, क्या होगा भाई, टेट्राहेड्रल होगा, ठीक है। बात समझ गए, बातें समझ आए आ गई है भाई। चलो भाई, तो बात करेंगे आगे थोड़े से ऑक्सी अम्ल के बारे में और थोड़े से डिटेल में बात करेंगे। क्या करेंगे भाई, थोड़े से और बात कर लेंगे ऑक्सी अम्ल के बारे में कि इनकी अम्लीयता ऊपर से नीचे आने पे घटती है बढ़ती है क्या होती है, इनकी बातें कर लेते हैं, ठीक है। चलिए भाई बात करते हैं, बात करते हैं इनके हाइलाइडों के अस्थायित्व के बारे में, ठीक है। इनके अस्थायित्व के बारे में बात करेंगे तो इनका जो अस्थायित्व होता है, यदि हम बात करते हैं तो जो सबसे ज़्यादा अस्थायी होता है वो परहैलिक अम्ल होता है। क्या होता है, परहैलिक अम्ल सबसे ज़्यादा अस्थायी होता है इसका, ठीक है। हाइपो अम्ल जो होता है ना, हाइपो हैलस अम्ल जो होता है ना, वो सबसे कम अस्थायी होता है। ये बातों को ध्यान रखना, क्या करना, इन बातों को ध्यान रखना। तो इनके अस्थायित्व के बारे में देख लेते हैं थोड़ा से, ठीक है। तो अस्थायित्व डाल देना, ऑक्सी अम्ल के अस्थायित्व, अस्थायित्व की बात कर लेते हैं। जो अस्थायित्व होता है ना, ऊपर से नीचे क्या होता है भाई, इनका जो अस्थायित्व का क्रम होता है, क्रम की मैं बात करूं, किसका बात करूं मैं, क्रम की बात करूं तो क्या होता है भाई, एच सी एल ओ सबसे कम अस्थायी होता है। क्या होता है, सबसे कम अस्थायी होता है। इसके बाद क्या होता है, H C L O two होता है, इसके बाद होता है H C L O three होता है, इसके बाद होता है H C L O फोर होता है। क्या होता है? H C L O four होता है, ठीक है। बात समझ में आई? नहीं दिख रहा है, इधर नीचे लिख रहा हूँ H C L O four, ये सबसे ज़्यादा सही होता है। क्या होता है ये हाइपो हाइलस अम्ल है, हाइपोक्लोरस अम्ल है, इसको क्लोरीन है तो लगा हुआ क्लोरस अम्ल बोलेंगे। हाइपोक्लोरस अम्ल क्या होता है भाई, ज़्यादा कम अस्थायी होने की वजह से, ये कम अस्थायी होने की वजह से ये क्या करता है, फटाक से क्या करता है, ऑक्सीजन से अभिक्रिया करके क्या बना लेता है भाई, ऑक्सीजन से अभिक्रिया करके फटाक से ये क्लोरस अम्ल में परिवर्तित हो जाता है। क्या होता है भाई, क्लोरस अम्ल में परिवर्तित, क्लोरिक अम्ल में परिवर्तित होता है। किसमें, क्लोरिक अम्ल में परिवर्तित हो जाता है। बातें समझ में, ये ज़्यादा अस्थायी होते हैं इसलिए ऐसा काम करते हैं। नॉर्मली ऑक्सीजन से भी अभिक्रिया करके फटाक से अपने आप को ऐसा काम कर लेते हैं, ठीक है। बातें समझ, ऑक्सीकृत हो जाते हैं, ठीक है। बात समझ में आई। इस तरीके से इनके हाईलाइट के बारे में बात करें। अब बात करते हैं भाई हाइलाइडों की अभिक्रिया धातुओं से। किसकी बात करेंगे, हाइलाइडों की अभिक्रिया धातुओं से कराओगे तो क्या होगा। ऑक्सी अम्ल खत्म हो गया भाई, आपका ऑक्सी अम्ल जो था पूरी तरीके से खत्म है, ठीक है। बात समझ में आई, ऑक्सी अम्ल क्या भाई पूरी तरीके से खत्म हो गया है। अब हम थोड़े से हाईलाइट की अभिक्रिया धातु से करा लेते हैं, फिर उसके बाद क्या करते हैं अधातु से कराएंगे, फिर देन आपका जो रासायनिक गुण है हाइलाइडों का वो खत्म हो जाएगा। फिर हम चलेंगे हाईलाइट यानी क्लोरीन के ऊपर। क्या करेंगे, क्लोरीन के ऊपर बात करेंगे, क्लोरीन क्या है, ठीक है। बात समझ, उसके ऑक्साइड उनके यौगिकों की बात करेंगे, ठीक है। तो बात लिख लेना, क्या लिखोगे भाई, हैलाइड की अभिक्रिया, हैलाइड की अभिक्रिया क्या होती है भाई, किससे, धातु से कराने पर, धातुओं से, ठीक है। लिख लेना हेडिंग। अब लिखोगे क्या भाई, इनमें जो धातु के साथ अभिक्रिया होती है, जो धातु के साथ अभिक्रिया दो तरीके से होती है भाई, एक तो आयनिक होती है और एक होती है क्या होती है, सहसंयोजी होती है। तो लिखना, लिखना कम आयनन ऊर्जा वाले, कम आयनन ऊर्जा वाले क्या होता है भाई, कम आयनन ऊर्जा वाले धातुओं, धातुओं से हैलोजन, सॉरी हैलोजन की अभिक्रिया ना, हैलोजन की अभिक्रिया, धातुओं से हैलोजन अभिक्रिया करके, अभिक्रिया करके क्या बनाता है भाई, आयनिक, आयनिक यौगिक, आयनिक, आयनिक हैलाइड बनाता है। क्या बनाता है, आयनिक हैलाइड, बनाता है। क्या बनाता है भाई? आयनिक हैलाइड बनाता है। आयन जो हैलाइड होगा वो होता है वो आयनिक होता है तथा इनका गलनांक व क्वथनांक। अब भाई आयनिक है तो पक्की बात है क्या होगा, गलनांक व क्वथनांक क्या होगा, उच्च होगा, अधिक होगा। तो गलनांक व क्वथनांक तथा इनका गलनांक व क्वथनांक, इनका गलनांक व क्वथनांक उच्च होता है। क्या होता है? उच्च होता है यानी अधिक होता है। बातें समझ में देख लो, जैसे जैसे मैं बात करूं, जैसे सोडियम है, इसका क्या होता है भाई, कम हो, इसका आयन ऊर्जा कम होता है। कम होने की वजह से क्या, इसका यदि मैं फ्लोरीन से अभिक्रिया कराऊं, किससे कराऊं, फ्लोरीन से कराऊं, तो क्या बनेगा भाई, एन ए एफ बनाएगा। क्या बनाएगा, एन ए एफ बनाएगा, और ये क्या हो गया, आयनिक हो गया। बातें समझ में आई? जैसे मैं बात कराऊं किससे साथ कराऊं, आप मैं कराऊं पोटेशियम है, इसके अभिक्रिया मैं क्लोरीन से कराऊं तो ये क्या बनाएगा भाई, के सी एल बनाएगा। क्या बनाएगा, के सी एल बनाएगा। तो ये आराम से क्या होगा भाई, ये होता है आयनिक होता है। क्या होता है, आयनिक, इनका गलनांक और क्वथनांक अधिक होता है। यदि मैं बात करूं उच्च आयनन ऊर्जा वाले धातुओं से कब क्या करेगा तो क्या बनाएगा, तो लिखना आगे, उच्च उच्च आयनन ऊर्जा वाले धातुओं धातुओं से अभिक्रिया करके अभिक्रिया करके क्या बनाता है भाई, सहसंयोजी सहसंयोजी यौगिक या सहसंयोजी हैलाइड, धातु हैलाइड, धातु हैलाइड बनाता है। क्या करता है भाई, सहसंयोजी हैलाइड बनाता है या फिर धातु हैलाइड बनाता है, ठीक है। तथा इनका तथा इनका क्या होगा भाई, गलनांक व क्वथनांक क्या होगा, गलनांक व क्वथनांक क्या ऐसा होगा भाई, उच्च आ, क्या होगा भाई, कम होगा। क्या होता है, कम होता है। पक्की बात है भाई, सहसंयोजी है तो पक्की बात कम होता है, कम होता है। सहसंयोजी होगा तो वो कम होगा। यदि आयनिक आयनिक वालों का गलनांक क्वथनांक अधिक होता है, सहसंयोजी वालों का कम होता है। ये बातें तो तय हैं, बातें आप जानते हो, ठीक है। जैसे कम अधिक आयनन ऊर्जा वाले कौन से, जैसे टीन है भाई, आपके पास टीन है, ये टीन है, आपने इससे अभिक्रिया कराया और क्या किया भाई, क्लोरीन की अभिक्रिया कराओगे तो क्या बनाएगा, S N C L two बनाएगा, ठीक है। जिंक है, ये क्या आयनन ऊर्जा अधिक होती है, इसके अभिक्रिया क्लोरीन से कराओगे क्या बनाएगा, Z N C L two बनाएगा, ठीक है, Z N C L two. ये ऐसे वाले अभिक्रिया वाले जैसे भी अब धातु आएंगे उनसे अभिक्रिया करेगा तो ये क्या बनाएगा भाई, सहसंयोजी। इनके बीच में जो यौगिक बनता है वो लगभग सहसंयोजी यौगिक बनते हैं। क्या होते हैं, सहसंयोजी यौगिक, ज़्यादा गुण होता है उनका, आयनिक वाला कम हो जाता है, ठीक है। बातें समझ में आई, ऐसा काम करता है भाई, ऐसा काम करता है। बातें समझ में आई ना, बातें समझ में आई ना, ऐसा यौगिक बनाता है। जैसे आयनिक यौगिक वाले, जैसे डी आर डी कक्षक वाले जितने भी डी थ्री डी वाले, फोर डी वाले, ये सभी जितने धातु होते हैं उनकी आयनन ऊर्जा क्या होती है, अधिक होती है। आयनन सॉरी हाँ आयनन ऊर्जा उच्च होती है, अधिक होती है, इसलिए वो क्या बनाते हैं, सहसंयोजी यौगिक बनाते हैं, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, इनके साथ अभिक्रिया करके, ठीक है। बातें समझ में, इस तरीके से धातु के बारे में बात करेंगे। किसके बारे में बात करेंगे भाई, धातु के बारे में बात करेंगे। यदि ये अधातु से अभिक्रिया करता है तो क्या बनाता है, उन्हीं के बारे में थोड़े से देखना है। लास्ट टॉपिक आज की होगी भाई अधातुओं के साथ अभिक्रिया। तो लिख लेना हैलोजन की अधातुओं के साथ अभिक्रिया। किसके साथ लिख लेना भाई, अधातुओं के साथ अभिक्रिया, बात नहीं करना, ठीक है। बातें समझ में आई। अब भाई बात कर लेते हैं, जैसे ही बात करेंगे, जैसे हम बात करेंगे किसकी भाई, हैलोजन की अभिक्रिया अधातु के साथ। किसके साथ, अधातु, ठीक है। ये हेडिंग डाल लेना। तो क्या होगा भाई, आप सिंपल सी बात है, अधातु के साथ अब क्या करेगा, तो अधातु और अधातु अब क्या करेंगे तो क्या बनाएंगे, हमेशा और हमेशा क्या बनाने वाले हैं, सहसंयोजी यौगिक का निर्माण करेगा। कैसा करेगा भाई, सहसंयोजी यौगिक का निर्माण करेगा, ठीक है। जैसे नाइट्रोजन के साथ करा लो, फ्लोरीन ब्रो इसके फास्फोरस के साथ करा लो, ठीक है, ऑक्सीजन के साथ करा लो आप, ठीक है। इनके साथ कराओगे तो क्या बनेगा, अभी पीछे आपने सारी रिएक्शन पढ़ी हुई है, वही रिपीटेड रिएक्शन है, ठीक है। बात समझ में आई। चलिए भाई बात करते हैं, आगे की बात करते हैं। चलिए ठीक है, लिखिए इसमें क्या लिखेंगे आप, लिखेंगे क्या, हैलोजन, हैलोजन अधातु से अभिक्रिया करके, अभिक्रिया करके क्या बनाता भाई, अधातु हैलाइड का निर्माण करता है। क्या करता है भाई, अधातु हैलाइड का निर्माण करता है। जैसे क्या बोलेंगे भाई, जैसे ये नाइट्रोजन है, N2 है, इसके साथ क्लोरीन के साथ अभिक्रिया करेगा तो क्या बनाएगा भाई, NCl3 बनाएगा, ठीक है। फास्फोरस है P4, ये क्लोरीन के साथ अभिक्रिया करेगा तो क्या बनाएगा, PCl3 बनाएगा। या फिर यही क्या करेंगे, P4 होगा, Cl2 क्या हो जाएगा, आधिक्य में हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई, आधिक्य में हो जाएगा। तो ये क्या बना लेगा, PCl5 बना लेगा। क्या बनाएगा, PCl5 बनाएगा। यही आयोडीन है, क्या है भाई, आयोडीन है, ये क्लोरीन के साथ अब क्या करेगा और क्या बना लेगा भाई, I C L sorry फ्लोरीन के साथ अक्सर करता है अभिक्रिया ज़्यादा, ठीक है। फ्लोरीन के साथ अभिक्रिया करेगा और I F seven बनाएगा। क्या बनाएगा? I F seven बना लिया। बातें समझ में, ये सभी सभी क्या होते हैं? अधातु होते हैं। क्या होते हैं? अधातु हैलाइड बनाते हैं, उसे कहेंगे सहसंयोजी हैलाइड। क्या बोलेंगे? सहसंयोजी हैलाइड बोलेंगे। बातें समझ में, ये हैलाइड का जो रासायनिक गुण था आज का वो होता है समाप्त। क्या होता है भाई? आज का जो हाईलाइट का रासायनिक गुण है वो होता है समाप्त। और आज के लिए बस इतना ही। हम आगे वाले नेक्स्ट लेक्चर में लेके आएंगे इनके यौगिकों के बारे में, ठीक है। जैसे क्लोरीन के यौगिक हो गए, क्लोरीन के बारे में होगा, ठीक है, उनके बारे में डिटेल्स में पढ़ेंगे, ठीक है। तब तक भाई आपके लिए धन्यवाद। यदि आप देख रहे हैं वीडियो को तो जानते हैं भाई क्या करना है, आगे सारी चीज़ें जानते हो, लाइक करना है और सबसे ज़रूरी है पढ़ाई करते रहना, ठीक है। धन्यवाद।